ये आठ नौ मिनट की video है। अगर आप micromax in note 2 लेने का सोच रहे हो तो इस video को स्किप मत करना, क्योंकि आपके मन में जितने भी सवाल हैं इस phone को लेके, प्रोस क्या है, कॉन्स क्या है, ये सब जानना चाहते हैं, इस video में मैं आपको बताऊंगा अपना लॉन्ग टर्म एक्सपीरियंस, जितने भी दिनों से ये phone मेरे पास है, लगातार यूज करने के बाद में कैसा रहा मेरा एक्सपीरियंस। ये होने वाला है असली review micromax in note 2 का मेरे चैनल पे। हर काम मैं अपना शिद्दत से करता हूं, टेक प्रोडक्ट्स की Unboxing करता हूं, आपको दिखाता हूं नए नए गैजेट्स, और जो भी गैजेट्स मैं दिखाता हूं उसके बारे में देता हूं आपको सही और एक्यूरेट जानकारी। पहले बात करेंगे design and in hand feel की। डिजाइन मुझे इसका काफी ज्यादा पसंद आया और इस प्राइस रेंज में आपको ग्लास बैक भी मिल रहा है, तो ओवरऑल जो इसकी फिनिश है ना, मुझे पर्सनली काफी पसंद आई। In hand feel इसका आपको एक प्रीमियम Feel जरूर देगा। हाँ, वो एक डेढ़ लाख वाली प्रीमियम Feel नहीं मिलेगी, लेकिन डेफिनेटली इस प्राइस पॉइंट पे आपको एक In hand Feel अच्छी मिलेगी, डिजाइन बढ़िया लगेगा। स्क्रीन और Display की बात करते हैं। इस बार माइक्रोमैक्स ने आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन दी है स्क्रीन पे, जो कि अच्छी है। मैंने कोई टेम्पर्ड ग्लास नहीं लगाया इस phone में और कोई भी विजिबल स्क्रैच नहीं है जितने भी दिनों से मैंने इसको यूज किया है। साथ ही में एमोलेड स्क्रीन होने की वजह से इसकी जो कलर्स हैं वो मुझे पर्सनली काफी अच्छे लगे। 33 वॉट्स का चार्जर आपको बॉक्स में मिलता है। Phone 30 वॉट्स की Charging को सपोर्ट करता है और मैंने अपने फर्स्ट इंप्रेशन वाले video में ही बता दिया था कि इस phone को चार्ज होने में 70 टू 80 मिनट्स का टाइम लगता है। हालांकि ये थोड़ा सा इंप्रूव हो सकता है, लेकिन Charging इसकी अच्छी है। अगर इस phone में आप Gaming करते हो एक दो घंटा, जैसे कि मैंने किया है इस video के दौरान और टेस्टिंग के दौरान भी मैंने इस पे Gaming खेला है, एसफाल्ट वगैरह मैंने गेम्स इस पे खेले हैं, तो यहाँ पे आपको Heating इश्यूज फिलहाल में तो नहीं मिलता। वैसे भी सर्दियों का टाइम है, लिक्विड कूलिंग आपको phone में मिल रही है, फिलहाल में कोई Heating इशू नहीं है। वाइड वाइन एल वन का सपोर्ट है, ओटीटी कंटेंट का आपको एक्सपीरियंस इस पे बढ़िया मिलने वाला है। Camera की बात करें, क्वाड Camera सेटअप आपको मिलने वाला है। यहाँ पे जो उसका प्राइमरी Camera है 48 मेगापिक्सल का, वो एक सैमसंग का सेंसर है। इसके अलावा आपको वाइड एंगल में अगर आप कुछ जानना चाहते थे, क्योंकि इस तरह के सवाल मेरे पिछले video पर आए थे, तो मैं आपको बता दूं वाइड एंगल Camera भी इसका अच्छे से परफॉर्म करता है, लेकिन इसके वाइड एंगल Camera से आप videos रिकॉर्ड नहीं कर सकते, सिर्फ फोटोज को ही क्लिक कर पाएंगे वाइड एंगल में। 16 मेगापिक्सल का फ्रंट Camera है, तो आपकी वीडियो कॉलिंग वगैरह भी करते हैं, एक्सपीरियंस अच्छा मिलेगा आपको इस कैमरे पे। बाकी एक सवाल और आया था मेरे पिछले video पे कि क्या इसमें पैनोरामा मोड है, तो हाँ, इसमें पैनोरामा मोड भी है। बाकी इसके Camera सैंपल का video मैं ऑलरेडी बना चुका हूं, तो आप उस video को जरूर चेकआउट कीजिए जिसमें मैंने इसके Camera सैंपल्स आपको दिखाए हैं। ओवरऑल इसकी Camera Quality जो है इन नोट 1 के कंपैरिजन में काफी ज्यादा इंप्रूव्ड लगी मुझे। रैम रोम और Multitasking की यहाँ पे बात करें, यहाँ पे जो वेरिएंट आ रहा है अभी सिर्फ 4 और सिक्सटी फोर जीबी वाला आ रहा है। हालांकि कुछ लोगों का ये भी सवाल है कि क्या इसमें कोई और वेरिएंट आएगा। देखिए उसके बारे में अभी मुझे ढंग से नहीं पता है, लेकिन फ्यूचर में हो सकता है कि एक और वेरिएंट आ जाए। Multitasking यहाँ पे मैंने करी है, कुछ बेसिक सी ऐप्स मैंने डाली, और जैसा मैंने गेम भी खेला है तो इसमें Gaming ऐप भी डाली हुई है।
Multitasking में फिलहाल मुझे कोई लैग नहीं मिला, मतलब इस प्रोसेसर के अंदर मेरे को कोई लैग नहीं मिला। मल्टीटास्किंग भी ईजिली मैंने यहाँ पे करी है, तो यहाँ पे किसी तरह का लैग मुझे इस phone के अंदर फिलहाल में नहीं मिला जितने भी दिनों से मैं इस phone को यूज़ कर रहा हूँ। तो मल्टीटास्किंग इस phone में ईजिली हो जाती है, प्रोसेसर इतना केपेबल है। बाकी मेरी एक वेबसाइट भी है BR Tech Films डॉट कॉम, अगर आप स्मार्टफोन्स के बारे में लेटेस्ट जानकारी चाहते हैं तो उस वेबसाइट पे आप ज़रूर विजिट कर सकते हैं, आपको मिलेगी वहाँ स्मार्टफोन्स की लेटेस्ट जानकारी। स्टीरियो स्पीकर नहीं है, सिंगल स्पीकर है। क्वालिटी मैं आपको एक बार सुना देता हूं।
Above all the rest, put me to the test, yeah. Expect nothing less, you check 'cause I'm chess, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson, he got a new engine from pain, it's a blessing, new focus.
Price point के हिसाब से स्पीकर लाउड है, अच्छी साउंड क्वालिटी मिलती है। बात करते हैं इसके UI Experience की, क्योंकि इस phone में स्टॉक एंड्रॉइड मिलता है, कोई भी ब्लोटवेयर नहीं है, इसमें कोई भी फालतू के नोटिफिकेशंस नहीं आते। अब मैंने यहाँ पे जो भी ऐप इंस्टॉल करी है, जैसे कि यहाँ पे फ्लिपकार्ट का एक नोटिफिकेशन आ रखा है, तो जो ऐप मैंने इंस्टॉल की है मुझे उसके नोटिफिकेशन मिल रहे हैं। Phone के अंदर पहले से कोई भी प्री इंस्टॉल्ड ऐप नहीं है गूगल ऐप्स के अलावा। अब यहाँ पे हम बात करेंगे Always on Display की। यहाँ पे आप सेटिंग में जाके Always on Display को ऑन कर सकते हैं। Always on Display ऑन होने के बाद में अब एमोलेड स्क्रीन में ये फायदा तो मिल जाता है हमें Always on Display का, लेकिन यहाँ पे एक मुझे कमी भी लगी, वो मैं आपके साथ में अभी शेयर करता हूँ। Always on Display यहाँ पे जब मैंने ऑन कर दिया तो ये Always on Display कुछ इस तरीके से दिखता है। नो डाउट इसमें कोई दिक्कत नहीं है, Always on Display काफ़ी अच्छे से काम करता है, लेकिन प्रॉब्लम यह है Always on Display पे इसकी बैटरी ड्रेन जल्दी होती है। बाकी इस phone के अंदर आपको double tap to wake up और डबल टैप टू स्लीप का ऑप्शन भी मिल जाएगा। तो ये वाले ऑप्शंस जिनका भी सवाल था, वैसे फर्स्ट इंप्रेशन वाले video में मैंने बता दिया था, यहाँ पे आपको मैंने इस डाउट को भी क्लियर कर दिया है। Security Feature में आपको फेस अनलॉक का ऑप्शन भी मिल जाएगा, साथ ही में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है। जितने भी दिनों से मैं इस फिंगरप्रिंट स्कैनर को यूज कर रहा हूं अभी तक ये मिस आउट तो नहीं हुआ, फिंगरप्रिंट स्कैनर इसका बढ़िया से काम करता है। अब आप लोगों के काफी सारे सवाल हैं कॉलिंग को लेके, तो वो मैं सारे डाउट्स आपके यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ। आप phone लेते ही इसीलिए कि क्योंकि प्राइमरी जो काम होता है phone का वो कॉलिंग होता है। यहाँ पे आपको डुअल वोल्टी मिलता है, डुअल वो वाईफाई मिलता है, कैरियर एग्रीगेशन का सपोर्ट भी इस phone में आपको मिलता है। इस phone में आपको बाय डिफॉल्ट कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन नहीं मिलेगा। अगर मैं कॉल क्वालिटी की बात करूं तो इंडोर और आउटडोर कंडीशंस में मैंने जितनी भी कॉल्स ली हैं, कॉलिंग में किसी तरह की प्रॉब्लम नहीं है, क्रिस्प और क्लियर कॉल्स हैं। अब एक सवाल ना और आया था, वो ये सवाल था कि क्या ये phone Durable है, इसका बैक ग्लॉसी है तो इस पे क्या फिंगरप्रिंट के स्मजेस पड़ते हैं? हाँ, इस पे फिंगरप्रिंट के स्मजेस पड़ते हैं। अब ड्यूरेबिलिटी की मैं बात करूं तो मैं एक चीज आपको जरूर बताऊंगा कि क्योंकि ये ग्लास फिनिश के साथ में आता है बैक साइड में, और वैसे भी आपने इस phone को बिना टेम्पर्ड या बैक कवर के तो यूज करना नहीं है, क्योंकि जो भी लोग phone खरीदते हैं स्पेशली किसी भी प्राइस रेंज का हो, मैक्सिमम लोग उस पर बैक कवर या टेम्पर्ड ग्लास लगा के रखते हैं। ड्यूरेबल कौन सी कितनी चीज़ है, मैंने इसका कोई ड्यूरेबिलिटी टेस्ट तो किया नहीं है, लेकिन मैंने इसको जितने भी समय से यूज़ किया है, ना मैंने इस पर बैक कवर लगाया है, ना ही टेम्पर्ड ग्लास। फ़ोन को मैंने गिराया नहीं है। हाँ, टेबल पे एक दो बार इधर उधर गिर गया video शूट करते टाइम, लेकिन अभी तक कोई विजिबल स्क्रैचेस इस पर नहीं है। तो फ़ोन कितना ड्यूरेबल है, अभी तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप फ़ोन को किस तरह से यूज़ करते हैं, कितनी बार गिराते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। बार बार गिराएंगे तो यार महंगे से महंगा फ़ोन भी टूट जाता है। ड्यूरेबिलिटी टेस्ट तो मैंने करा नहीं है इसका, शायद आपको जल्दी यूट्यूब पे ऐसे videos भी देखने को मिल जाएंगे जहां पे ड्यूरेबिलिटी टेस्ट आपको देखने को मिल जाएगा। फिलहाल में मुझे कोई भी प्रॉब्लम इस phone में नहीं लगी। अब मैं आपको अपना Final Conclusion देता हूं, मेरा एक्सपीरियंस इस phone के साथ में क्या है। कौन आप जरूर पूछेंगे इस phone के। अब जबरदस्ती मैं कमी नहीं निकाल सकता, लेकिन जो मुझे कमी लगी वो मैं आपको इस phone में बता देता हूँ। कमी की अगर बात करूं, मुझे इसमें एक ही कमी लगी, वो ये है, वैसे तो इसका बैटरी बैकअप बहुत ज़्यादा अच्छा है, बैटरी बहुत अच्छा चलती है इसकी, लेकिन अगर आप इसमें Always on Display ऑन करके रखेंगे, बैटरी इसकी जल्दी ड्रेन होती है। मेरे पास में और भी phone है जिसमें Always on Display का ऑप्शन है, उसके कंपैरेटिवली इसकी बैटरी थोड़ा जल्दी ड्रेन होती है। लेकिन इस phone में मुझे कोई भी मेजर कॉन देखने को नहीं मिला है। इस phone को प्राइस पॉइंट के हिसाब से अगर मैं बात करूं, काफ़ी कॉम्पिटिटिव प्राइस यहां पे माइक्रोमैक्स ने इस phone का रखा है। काफ़ी बढ़िया फीचर्स आपको दिए हैं। यहां पे आपको एमोलेड स्क्रीन मिल रही है, ग्लास डिज़ाइन मिल रहा है, आपको एक अच्छी In Hand Feel भी मिलेगी इस phone में। एक एक्सपीरियंस जो है इस phone के साथ में आपको अच्छा मिलने वाला है। मैंने in note 1 भी यूज़ किया था सबसे पहले, अभी मैं in note 2 यूज़ कर रहा हूँ ये वाला phone. In note 1 के कंपैरिजन में इसका Camera भी इस बार काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव्ड है और in note 1 के कंपैरिजन में in note 2 में आपको डेफिनेटली काफ़ी सारे नए चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो in note 1 से in note 2 में काफ़ी बड़ा अपग्रेड हुआ है। आप लोगों की एक शिकायत है कि आपको टाइमली सॉफ्टवेयर अपडेट्स नहीं मिल रहे हैं। ये बात हम ऑलरेडी ये फीडबैक ब्रांड तक पहुंचा चुके हैं। मैंने भी और काफ़ी सारे क्रिएटर्स ने ये बात ऑलरेडी ब्रांड को बोल दी है। तो ब्रांड ने इस बार बोला है कि सॉफ्टवेयर अपडेट्स पे वो काम कर रहे हैं और जल्दी ही आपको पुराने फ़ोन्स में भी और इन फ़ोन्स में भी सॉफ्टवेयर अपडेट देखने को मिलेगा। तो थोड़ा सा टाइम देते हैं, वेट करते हैं, ब्रांड की बात को सुनते हैं, देखते हैं कब तक अपडेट मिलेगा। लेकिन अब फाइनली अगर आप इस phone को लेने का सोच रहे हैं इस प्राइस पॉइंट पे, तो मैं यही कहूँगा कि मेरा एक्सपीरियंस तो इस phone के साथ में काफ़ी अच्छा रहा है। मुझे इस phone को यूज़ करने में काफ़ी बढ़िया फीलिंग मिली है। इस प्राइस पॉइंट पे मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि यहाँ पे इस तरह की स्क्रीन आपको इस तरह का Display या इस तरह की परफॉर्मेंस मिल सकती है। यहाँ माइक्रोमैक्स ने एक अच्छा काम किया है। अगर आप इस प्राइस पॉइंट पे माइक्रोमैक्स का phone लेने का सोच रहे हैं ये वाला, आप इसके लिए डेफिनेटली जा सकते हैं। बाकी मेरे चैनल पे आपको मिलते हैं अलग-अलग गैजेट्स के Unboxing video। पूरी शिद्दत से काम करता हूं, सही इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचाता हूं। तो अमेजिंग टेक की videos देखने के लिए subscribe जरूर कीजिए और इस video को लाइक करना मत भूलिए।